Hello and welcome friends to my YouTube channel JustForKnowledge. आपको मैं आज एक ऐसे पाउडर की रेसिपी बताने वाली हूँ जो कि मेमोरी पावर बढ़ाने के लिए, brain development के लिए और आँखों की रोशनी बढ़ाने के लिए फ़ायदेमंद है। इस रेसिपी में मैंने जो भी चीज़ें यूज़ की हैं उसे लगभग आप सभी लोग जानते होंगे। ये हमारे किचन में आसानी से अवेलेबल होते हैं, लेकिन इसमें कौन से पोषक तत्व हैं, ये brain development के लिए क्या रोल प्ले करते हैं, ये बहुत ही कम लोगों को पता होता है। इसलिए वीडियो में मैं आपको ये चीज़ें क्यों इम्पोर्टेंट हैं, कौन से पोषक तत्व इसमें होते हैं, ऐसी कई और जानकारी भी बताने वाली हूँ।
रेसिपी शुरू करने से पहले आपको बता दूं, मैंने अपने चैनल पे बच्चों के दिमाग को तेज़ बनाने के लिए उन्हें क्या खिलाएं इस टॉपिक पे वीडियो डाला हुआ है जो कि Part-1 है। और Part-2 में मैंने हमें अपने दिमाग और याददाश्त को तेज़ बनाने के लिए क्या खाना चाहिए वो बताया है। इन दोनों भी वीडियो के कंटेंट अलग-अलग है, इसके लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है, या फिर ये वीडियो ख़त्म होने के बाद एंड स्क्रीन पे आपको दोनों भी वीडियोस की लिंक मिल जाएगी। आप लिंक पर जाके वो वीडियो ज़रूर देखें।
अब हम पाउडर बनाने के लिए शुरुआत करते हैं और इसे बनाने के लिए हम जो चीज़ सबसे पहले यूज़ करने वाले हैं वो है बादाम। वैसे तो हर कोई जानता है बादाम सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होते हैं। इसे खाने से रोग प्रतिरोधक क्षमता मजबूत होती है। बादाम में पाया जाने वाला प्रोटीन ब्रेन सेल्स को रिपेयर करने में मदद करता है। इसके अलावा बादाम में vitamin E, zinc, calcium, magnesium और ओमेगा थ्री फैटी एसिड पाया जाता है जो कि दिमाग को हेल्दी रखने का काम करता है। आपको ओमेगा थ्री फैटी एसिड क्या होता है वो शॉर्ट में बताती हूँ। एक्चुअली ये तीन प्रकार के होते हैं, जिसमें ए एल ए ओमेगा पौधों में पाया जाता है, जबकि डी एच ए और ई पी ए ओमेगा पशु या फिर खाद्य पदार्थों में पाया जाता है। और ये शरीर के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट पोषक तत्व है जिसके पर्याप्त मात्रा से शरीर और दिमाग हेल्दी बना रहता है। इसके अलावा बादाम में विटामिन की भरपूर मात्रा होती है जिससे तुरंत एनर्जी मिलती है। मैग्नीशियम से भरे बादाम थकान मिटाने और एनर्जी लेवल को बढ़ाने में मदद करता है। साथ ही इसमें विटामिन ई होता है जो कि आंखों की रोशनी के लिए फ़ायदेमंद होता है, और जबकि इसमें कैल्शियम भी पाया जाता है जो हड्डियों को मजबूत बनाने के लिए एक अच्छा सोर्स माना जाता है। तो यहाँ पे मैंने आधी कटोरी बादाम लिए हैं। आप बादाम की क्वांटिटी अपने हिसाब से कम या ज़्यादा रख सकते हैं। अगली चीज़ है अखरोट। आपने सुना ही होगा कि अखरोट खाने से दिमाग तेज़ होता है। अखरोट में प्रोटीन के अलावा calcium, magnesium, iron, phosphorus, copper, selenium जैसे पोषक तत्व पाए जाते हैं जो कि दिमाग को एक्टिव रखते हैं। इसके अलावा अखरोट में ओमेगा थ्री फैटी एसिड होता है। वैसे तो अखरोट के और कई सारे फ़ायदे हैं, जैसे कि अखरोट खाने से टेंशन दूर होती है और अच्छी नींद आती है। अखरोट से ब्लड प्रेशर नियंत्रित रहता है और शरीर में एनर्जी बनी रहती है। ये शरीर में गुड कोलेस्ट्रॉल को बढ़ाता है और साथ ही इसमें विटामिन ई होने की वजह से ये बालों के लिए और आंखों के लिए भी अच्छा होता है। तो यहाँ पे मैंने दस से बारह अखरोट लिए हैं।
अब मैंने आधी कटोरी सौंफ ली है। ये पाचन के लिए और दिमाग के लिए बहुत ही लाभकारी होती है। हमारे दिमाग पे सौंफ के पोषक तत्वों से ज़्यादा इसकी अरोमा यानी कि नेचुरल स्मेल का असर ज़्यादा होता है। सौंफ खाते समय इसका स्वाद हमारी जीभ के टेस्ट बड को संतुष्टि का एहसास दिलाता है और जबकि इसकी अरोमा हमारे दिमाग को शांत करने का काम करती है। हमारी जीभ में जो टेस्ट बड्स यानी कि स्वाद कलिकाएँ हैं, सौंफ खाते समय उसके संतुष्ट होने से और दिमाग के शांत होने से हमारे शरीर में हैप्पी हार्मोन्स का सिक्रेशन अधिक होने लगता है। और जब हैप्पी हार्मोन्स जैसे कि डोपामाइन, इंडोर्फिन, ऑक्सीटोनिन और सेरोटोनिन अच्छी मात्रा में होते हैं तो हमारी सोच और समझ की लेवल बेहतर होती है। हमारी सीखने की क्षमता में यानी कि लर्निंग कैपेसिटी में प्रोग्रेस होती है। और ख़ास बात तो ये है कि इस दौरान हम जो भी चीज़ें सीखते हैं और पढ़ते हैं वो लंबे समय तक याद रहती हैं। वैसे हमारी याददाश्त बढ़ाने में सौंफ का सीधे तौर पे कोई भी रोल नहीं होता, लेकिन इसके लिए हार्मोन्स जिम्मेदार होते हैं। लेकिन इन हार्मोन्स का सिक्रेशन सौंफ की मदद से ज़रूर बढ़ाया जा सकता है। इसके अलावा सौंफ में कैल्शियम, मैग्नीशियम और पोटेशियम जैसे पोषक तत्व होते हैं जो हमारे शरीर की मांसपेशियां और हड्डियों को मजबूत बनाने का काम करते हैं। अब अगली चीज़ मैं ले रही हूँ कद्दू के बीज यानी कि पम्पकिन सीड्स। ये कई गुणों से भरपूर होते हैं। इसे खाने से रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है और डिप्रेशन जैसी समस्या भी दूर होती है। कद्दू के बीजों में omega three fatty acid, protein, iron, calcium और बीटा कैरोटीन जैसे पोषक तत्वों की अच्छी मात्रा होती है। कद्दू के बीजों में सेरोटोनिन यानी कि हैप्पी हार्मोन होता है जो अच्छी नींद लाने में मदद करता है। इसके अलावा इन बीजों में फाइबर्स और एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो हार्ट को हेल्दी रखने का काम करते हैं। तो यहाँ पे मैंने आधी कटोरी से भी कम बीज लिए हैं।
अगली और आखिरी चीज़ है मिश्री। यहाँ पे हमें चीनी नहीं यूज़ करनी है, मिश्री ही यूज़ करनी है। सौंफ के साथ मिश्री खाने से सौंफ की जो हल्की सी कसैली टेस्ट होती है वो कम होती है। वैसे खाना खाने के बाद हम सभी को कुछ समय के लिए आलस आता है तो वो सौंफ और मिश्री को साथ खाने से नहीं आता। और वैसे ही सौंफ के साथ मिश्री खाने से टेस्ट और भी बढ़ जाती है तो उसका इनडायरेक्टली इफ़ेक्ट हमारे दिमाग पे होता है। अब मैं इन सारी चीज़ों को ग्राइंड कर लेती हूँ। लेकिन यहाँ पे एक बात का ध्यान रखें, ये सारी चीज़ें अलग-अलग ग्राइंड करनी है क्योंकि ग्राइंड होने के बाद बादाम और अखरोट में से ऑयल निकलता है और उसकी वजह से सौंफ और मिश्री अच्छे से ग्राइंड नहीं हो पाती। इसलिए आप सबसे पहले सौंफ को ग्राइंड कर लें, फिर बादाम और कद्दू के बीजों को ग्राइंड करें, बाद में अखरोट और सबसे लास्ट मिश्री को ग्राइंड करें।
जो लोग गर्मी से परेशान हैं या फिर जिन्हें बहुत ज़्यादा पसीना आता है तो वो इसमें धनिया पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। धनिया पाउडर एक नेचुरल कूलिंग एजेंट है जो शरीर से गर्मी को ख़त्म करता है और शरीर को ठंडक देता है। इसलिए आप चाहे तो इसमें धनिया पाउडर भी ऐड कर सकते हैं।
ग्राइंड करने के बाद इन सारी पाउडर को अच्छे से मिक्स कर लेना है। तीन साल से ऊपर के बच्चों से लेके परिवार के सभी लोगों को आप ये पाउडर दे सकते हैं। आप इसे एयरटाइट कंटेनर में भर के रखें और दिन में दो बार एक एक चम्मच खा सकते हैं।
आप चाहे तो इसमें थोड़ी चॉकलेट पाउडर भी मिला सकते हैं, क्योंकि चॉकलेट फ्लेवर हर बच्चे को पसंद होता है तो इसे शौक से खाया करेंगे। अगर आपको ये सारी इन्फॉर्मेशन हेल्पफुल लगी होगी तो वीडियो को लाइक कर दे और आगे ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर दे, ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो पोस्ट करूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thank you.